Hello students, I am doctor Vinod Kamble. Previous कुछ वीडियोस में हम लोगों ने trade union act, factories act, industrial dispute act, child and women labour act, prevention of sexual harassment act और लास्ट वीडियो में हम लोग ने पेमेंट ऑफ ग्रेच्युटी एक्ट के बारे में पढ़ा। अभी इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर हम लोग Provident Fund Act के बारे में पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले प्रोविडेंट फंड क्या होता है उसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। प्रोविडेंट फंड को हम लोग पीएफ बोलते हैं, तो आप लोगों ने पीएफ के बारे में सुना ही होगा। यहाँ पे क्या होता है कि कंपनी एम्प्लॉय के सैलरी में से कुछ एक पर्टिकुलर परसेंटेज जो होता है वो डिडक्ट करती है और वो उनके पीएफ अकाउंट में डिपॉजिट किया जाता है। और एम्प्लॉय को जब भी ये पैसे की जरूरत होती है तो तभी ये पैसा वो लोग विड्रॉ कर सकते हैं। मतलब कि उनका जॉब जब चालू रहता है तो बीच में अगर सपोज उनको पैसे की जरूरत है तो वो पीएफ में से पैसा निकाल सकते हैं, और अगर सपोज रिटायरमेंट के बाद में उनको पैसा निकालना है तो रिटायरमेंट के बाद में भी वो पैसा निकाल सकते हैं। सो यहाँ पे एम्प्लॉय के सैलरी में से हर महीने कुछ एक अमाउंट जो होता है वो डिडक्ट किया जाता है और उनके पीएफ अकाउंट के अंदर उसको डिपॉजिट किया जाता है, तो उसको यहाँ पे प्रोविडेंट फंड बोला जाता है। नाउ ये प्रोविडेंट फंड जो होता है ये ईपीएफओ मतलब एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन जो है वो मैनेज करते हैं। ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है जिसके थ्रू ये प्रोविडेंट फंड की फैसिलिटीज जो होती है वो अवेलेबल करके दी जाती है। अभी यहाँ पे पीएफ के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट चीजें बताई हुई है कि पीएफ एक स्टैट्यूटरी डिडक्शन होता है। स्टैट्यूटरी डिडक्शन मतलब क्या, कंपलसरी ये एम्प्लॉय के सैलरी में से डिडक्ट किया जाता है। और ये जो Provident Fund Act है उसके अंदर अलग-अलग यहाँ पे प्रोविजंस दिए गए हैं कि किस तरीके से पीएफ जो होता है वो यहाँ पे डिडक्ट किया जाता है या किसको पीएफ जो होता है वो एप्लीकेबल होता है। सो पीएफ के बारे में जो भी प्रोविजंस है वो Provident Fund Act के अंदर दिए गए हैं। सो ये Provident Fund Act जो है इसको एम्प्लॉयर्स रिफर कर सकते हैं, जिससे उनको पता चलेगा कि कितना पीएफ डिडक्ट करना है, फिर बाद में ये पीएफ किस तरीके से एम्प्लॉय को पे करना है, उसमें क्या-क्या फॉर्मेलिटीज होती है और कौन से कौन से ऑर्गेनाइजेशन के लिए पीएफ जो होता है ये एप्लीकेबल होता है। सो इसके लिए ये Provident Fund Act के अंदर सारे प्रोविजन जो है दिए गए हैं। अभी ये जो Provident Fund Act जो है वो कहाँ पे एप्लीकेबल होता है, तो जहां पे भी 20 या 20 से ज्यादा एम्प्लॉइज काम करते हैं वहां पे ये पीएफ एक्ट जो होता है वो एप्लीकेबल होता है। तो आपको याद रखना है कि पीएफ जो होता है ये एम्प्लॉय के सैलरी का एक हिस्सा होता है जो हर महीने उनके सैलरी में से डिडक्ट किया जाता है और उनके पीएफ अकाउंट में डिपॉजिट किया जाता है। और ये बेनिफिट एम्प्लॉय को कभी भी मिल सकता है, वो मतलब जॉब पे रहते हैं तभी भी और रिटायरमेंट के बाद में भी उनको ये पैसा मिल सकता है या वो विड्रॉ कर सकते हैं। ये एक स्टैट्यूटरी डिडक्शन है जो एम्प्लॉय के सैलरी में से डिडक्ट किया जाता है। और Provident Fund Act के अंदर प्रोविडेंट फंड के बारे में सारे जो प्रोविजन है वो दिए गए हैं और जहां पे भी 20 या 20 से ज्यादा एम्प्लॉयज काम करते हैं वहां पे पीएफ एक्ट जो होता है वो एप्लीकेबल होता है।
नाउ यहाँ पे एलिजिबिलिटी और एंटाइटलमेंट दिया हुआ है पीएफ के बारे में। अभी कोई भी एम्प्लॉय जो डायरेक्टली कहीं पे एम्प्लॉयड है या काम कर रहे हैं या कॉन्ट्रैक्टर के थ्रू कहीं पे काम कर रहे हैं और उनको अगर वेजेस मिल रहे हैं तो वो लोग यहाँ पे Provident Fund Act के अंदर कवर हो जाते हैं। अभी यहाँ पे डायरेक्टली एम्प्लॉयड और एम्प्लॉयड थ्रू कॉन्ट्रैक्टर का मतलब क्या होता है? काफी बार क्या होता है कि एम्प्लॉय डायरेक्टली किसी कंपनी में काम कर रहे होते हैं और काफी बार क्या होता है कि कॉन्ट्रैक्टर्स होते हैं, वो कॉन्ट्रैक्टर क्या करते हैं, एम्प्लॉयज को पर्टिकुलर जॉब पे भेजते हैं किसी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। तो एम्प्लॉय अगर डायरेक्टली किसी ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहा है या कॉन्ट्रैक्टर के थ्रू अगर कहीं पे काम कर रहा है तो वहाँ पे उन लोगों को पीएफ जो होता है वो एप्लीकेबल होता है। उसके बाद में ये जो पीएफ होता है वो परमानेंट एम्प्लॉय या प्रोबेशन, प्रोबेशन का मतलब क्या होता है, जो टेम्पररी काम समय के लिए काम कर रहे हैं उनके लिए भी एप्लीकेबल होता है। अभी यहाँ पे पीएफ कितना डिडक्ट किया जाता है, तो minimum ten percent of basic pay, मतलब बेसिक सैलरी जो एम्प्लॉय की होती है उसका टेन परसेंट पीएफ डिडक्ट किया जाता है और maximum twelve percent of basic pay. तो ये लिमिट आप लोगों को यहाँ पे याद रखना है कि अगर सपोज आपका सैलरी सौ रुपया है बेसिक सैलरी, तो उसका टेन परसेंट मतलब दस रुपया आपके सैलरी में से मिनिमम कट किया जाएगा और मैक्सिमम कितना होगा ट्वेल्व परसेंट, मतलब बारह रुपया मैक्सिमम कट किया जा सकता है। सो पीएफ का जो डिडक्शन होता है जो एम्प्लॉय के सैलरी में से कट किया जाता है वो minimum ten percent of basic pay होता है या maximum twelve percent of basic pay हो सकता है। तो ये आपको लिमिट याद रखना है। अभी यहाँ पे किसका कितना कंट्रीब्यूशन होता है, तो एम्प्लॉयज का तो मैंने ऑलरेडी आप लोगों को बताया कि एम्प्लॉयज का यहाँ पे मैक्सिमम ट्वेल्व परसेंट जो होता है वो उनके बेसिक पे का कैलकुलेट किए करके उसके पीएफ अकाउंट में डिपॉजिट किया जाता है। एम्प्लॉयर का भी सेम ही होता है, एम्प्लॉयर को भी यहाँ पे जो भी ट्वेल्व परसेंट होता है उतना पे करना पड़ता है। मतलब देखो यहाँ पे एम्प्लॉय भी अपने बेसिक सैलरी में से कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं और ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से भी एम्प्लॉय के पीएफ अकाउंट में ट्वेल्व परसेंट अमाउंट जो होता है वो कंट्रीब्यूट किया जाता है। मतलब ट्वेल्व परसेंट एम्प्लॉय का और ट्वेल्व परसेंट ऑर्गेनाइजेशन का, इतना कंट्रीब्यूशन जो होता है वो एम्प्लॉय के पीएफ अकाउंट में कंट्रीब्यूट किया जाता है। तो ये भी लिमिट आप लोगों को यहाँ पे याद रखना है। Now will see the recent changes in the Provident Fund Act. मतलब Provident Fund Act के अंदर रिसेंटली क्या-क्या चेंजेस आए हैं उसके बारे में हम लोग देखते हैं। सो, पहला चेंजेस ये आया है कि जो भी कंट्रीब्यूशन था वो मैंने आपको बोला था कि ट्वेल्व परसेंट होता है, तो अभी वो ट्वेल्व परसेंट से टेन परसेंट कर दिया गया है एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय के लिए बोथ। तो अभी ये ट्वेल्व परसेंट का जो क्राइटेरिया है वो पहले था, अभी रिसेंट चेंजेस के हिसाब से ये कितना कर दिया टेन परसेंट। सो एम्प्लॉयर को टेन परसेंट पे करना पड़ता है एम्प्लॉय के पीएफ अकाउंट में, और एम्प्लॉय के बेसिक सैलरी में से टेन परसेंट जो होता है वो एम्प्लॉय के पीएफ अकाउंट में डाला जाता है। तो ये एक रिसेंट चेंज अभी किया गया है पीएफ एक्ट के अंदर। उसके बाद में अगर एम्प्लॉय का बेसिक सैलरी 1.75 लाख अगर होता है तो वहाँ पे क्या होता है कि उसका मैक्सिमम पीएफ जो होगा वो 20,833 पर मंथ होगा और ईयरली उसका 2.5 लाख होगा। और ये अमाउंट जो मैंने आपको बताया ये टैक्स फ्री होंगे। इसके ऊपर अगर एम्प्लॉय का पीएफ अगर डिडक्ट होता है तो उसको टैक्स चार्ज किया जाता है। तो ये लिमिट आप वापस से समझो कि अगर एम्प्लॉय का बेसिक पे 1.75 लाख अगर होता है तो उसका पीएफ जो है वो मंथली 20,833 होगा या फिर ईयरली 2.5 लैक्स होगा। और ये अमाउंट तक अगर पीएफ डिडक्ट होता है तो उसको टैक्स पे नहीं करना पड़ेगा। इसके ऊपर अगर उसका पीएफ कट होता है तो उसको टैक्स पे करना पड़ेगा। फिर पीएफ अकाउंट जो होता है उसके लिए केवाईसी करना काफी इंपॉर्टेंट है। केवाईसी का मतलब क्या होता है? नो योर क्लाइंट, मतलब कि वहाँ पे क्या होता है कि आप लोगों को एक केवाईसी का फॉर्म होता है फिलअप करके देना पड़ता है और आपका एड्रेस प्रूफ और आपका आइडेंटिटी प्रूफ और फोटो जो होता है वहाँ पे सबमिट करना पड़ता है। तो हर एक जो पीएफ अकाउंट होता है उसके लिए केवाईसी जो होता है वो मैंडेटरी होता है। उसके बाद में पीएफ अकाउंट के लिए नॉमिनी अपडेट करना काफी जरूरी है, क्योंकि किसी भी एम्प्लॉय का अगर डेथ होता है तो उसका अमाउंट जो किसको पे करना है उसका डिस्प्यूट होता है। उसकी वजह से हर एक जगह पे कहीं पे भी आप लोग इन्वेस्टमेंट करोगे तो आपसे नॉमिनेशन का फॉर्म जो होता है फिलअप करवाया जाता है, क्योंकि नॉमिनेशन की वजह से पता चलता है कि अगर सपोज जो भी इन्वेस्टर है या जो भी एम्प्लॉय है उसका डेथ होता है तो उसका पैसा किसको पे करना है। क्योंकि बाद में क्या होता है कि अगर सपोज किसी एम्प्लॉय की डेथ हो गई तो काफी सारे लोग आ सकते हैं और बोल सकते हैं कि हम लोग इनके नॉमिनी है और हम लोग को आप लोग इनका पैसा दे दो करके। तो अगर सपोज जब भी एम्प्लॉय का पीएफ का अकाउंट ओपन किया जाता है तो तभी उनसे नॉमिनेशन का फॉर्म भी भरवाया जाता है, ताकि इनकेस अगर सपोज एम्प्लॉय की डेथ होती है तो उसका जो भी पीएफ का पैसा है उसके नॉमिनी को दिया जाता है, जिसका नाम उसने वो नॉमिनेशन फॉर्म के अंदर लिखा होगा। और यहाँ पे लास्ट एक और इंपॉर्टेंट चीज दी गई है कि अगर किसी भी एम्प्लॉय की सैलरी पंद्रह हजार से ज्यादा होता है तो उसको पीएफ एप्लीकेबल होता है, पंद्रह हजार से कम अगर उसका सैलरी होगा तो उसको पीएफ एप्लीकेबल होता नहीं है। लेकिन 2019 के रूल के हिसाब से यहाँ पे अभी पंद्रह हजार से नीचे अगर सैलरी होती है तो भी उसको पीएफ जो होता है वो एप्लीकेबल होता है। उस केस में क्या होता है कि एम्प्लॉय का जो भी सैलरी है, मतलब पंद्रह हजार से नीचे जो भी सैलरी रहेगी वो, और उसको दूसरी जो भी अलाउंसेस मिल रहे हैं वो ऐड कर दिए जाते हैं और उसका फिर पीएफ जो होता है वो यहाँ पे कैलकुलेट किया जाता है। तो ये सब हम लोग ने पीएफ एक्ट के अंदर देखा, जहाँ पे मैंने आपको सबसे पहले प्रोविडेंट फंड क्या होता है वो बताया कि यहाँ पे एम्प्लॉय के सैलरी में से हर महीने थोड़ा थोड़ा एक कंट्रीब्यूशन होता है वो डिडक्ट किया जाता है और उसके पीएफ अकाउंट में डिपॉजिट किया जाता है। और पीएफ जो होता है स्टैट्यूटरी डिडक्शन है जो एम्प्लॉय के सैलरी में से किया जाता है, और जहाँ पे 20 या 20 से ज्यादा एम्प्लॉय एम्प्लॉयड होते हैं वहाँ पे पीएफ एक्ट जो होता है वो एप्लीकेबल होता है। मतलब जहाँ पे 20 या 20 से ज्यादा एम्प्लॉयज होंगे वहाँ पे प्रोविडेंट फंड की फैसिलिटी जो होते हैं एम्प्लॉयज को प्रोवाइड करना चाहिए।
अभी कोई भी एम्प्लॉय जो डायरेक्टली किसी ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं या कॉन्ट्रैक्टर के थ्रू काम कर रहे हैं और उनको वहाँ से वेजेस मिल रहे हैं तो उनको पीएफ एप्लीकेबल होता है। फिर परमानेंट एम्प्लॉय होने दो या प्रोबेशनरी पीरियड पे एम्प्लॉय होने दो, दोनों को भी पीएफ एप्लीकेबल होता है। पीएफ जो होता है मिनिमम टेन परसेंट होता है, मैक्सिमम ट्वेल्व परसेंट होता है। फिर पहले एम्प्लॉय के बेसिक सैलरी में से ट्वेल्व परसेंट और एम्प्लॉयर के ट्वेल्व परसेंट ऐसा पीएफ में कंट्रीब्यूशन किया जाता था, मतलब दोनों का ट्वेल्व ट्वेल्व परसेंट। अभी वो जो लिमिट है वो रिसेंटली कम कर दिया गया है। अभी एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय दोनों के पास से टेन परसेंट कॉन्ट्रीब्यूशन जो होता है वो पीएफ के लिए लिया जाता है। फिर मैंने आप लोगों को बताया कि अगर किसी भी एम्प्लॉय का सैलरी 1.75 लाख होगा तो उसका मैक्सिमम पीएफ जो है वो मंथली 20,833 होगा और सालाना उसका 2.5 लाख होगा। अगर इससे ज्यादा उसका पीएफ डिडक्ट होता है तो उसको टैक्स एप्लीकेबल होगा। फिर पीएफ अकाउंट के लिए केवाईसी करवाना काफी जरूरी है। केवाईसी का मतलब होता है नो योर कस्टमर या क्लाइंट। फिर पीएफ के लिए नॉमिनेशन कंपलसरी है और अगर सपोज किसी भी एम्प्लॉय का पंद्रह हजार से नीचे सैलरी होता है तो उस केस में क्या किया जाता है, उसके सैलरी में अदर अलाउंसेस ऐड किए जाते हैं और उसका पीएफ जो होता है वो कैलकुलेट किया जाता है। बिकॉज पंद्रह हजार से नीचे अगर सैलरी होगा तो उसको पीएफ एप्लीकेबल होता नहीं है। तो इस तरीके से मैंने आप लोगों को Provident Fund Act के अंदर क्या-क्या प्रोविजन है उसके बारे में बताया। अगेन ये पर्टिकुलर एक्ट जो है वो आप लोगों को आपके फ्यूचर के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, बिकॉज ये सब चीजें जो होती है वो काफी जरूरी होती है, क्योंकि आप लोग जब जॉब करते हो तभी आपकी अर्निंग कैपेसिटी होती है तो आप सर्वाइवल कर सकते हो। लेकिन ओल्ड एज में या फिर रिटायरमेंट के बाद में आप लोगों को एक फाइनेंशियल सिक्योरिटी होनी चाहिए। इसके लिए आप लोगों को ये सारी जो फैसिलिटीज है या ये सारी जो फाइनेंशियल सिक्योरिटीज है वो गवर्नमेंट ने अवेलेबल करके दिए हैं। तो अगेन आप लोगों को मैं सेम चीज बताऊँगा कि आप लोग ये वीडियो को तीन से चार बार देखना ताकि आप लोगों को ये पूरा एक्ट जो अच्छे से समझ में आए और उसको आप लोग एग्जाम में भी लिख पाओ और फ्यूचर में आप लोगों को इसका बेनिफिट भी मिल पाए। So thank you students, please do like, share, comment and subscribe to my YouTube channel and also recommend my channel to your friends. We will meet in the next video.